दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़े खबर में देखिए, बिहार के इन जिलों में आज होगी भारी बारिश, मौसम विभाग का अलर्ट हुआ जारी। जहाँ देखिए, बिहार में मानसून की सक्रियता से वर्षा की गतिविधियां बनी हुई है, कहीं हल्की तो कहीं भारी वर्षा हो रही है। हालांकि पटना समेत दक्षिणी बिहार के कई जिलों में आंशिक बादल छाए रहने और धूप निकलने से उमस बढ़ी है। वहीं देखिए, मौसम विभाग ने प्रदेश के पांच जिलों किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, बांका में आज भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। वहीं पटना समेत शेष भागों में आंशिक बादल छाए रहने के साथ ही कुछ स्थानों पर हल्की बूंदाबांदी व मेघ गर्जन के आसार है। वहीं देखिए, पिछले 24 घंटे में भागलपुर जिले के कहलगांव में सबसे अधिक सतहत्तर दशमलव दो मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार एक चक्रवातीय परिसंचरण का क्षेत्र गांगे पश्चिम बंगाल व निकटवर्ती ओडिशा के ऊपर बना हुआ है। इनके प्रभाव से वर्षा की गतिविधियां बने होने के साथ ही मेघ गर्जन, वज्रपात और बिजली चमकने की संभावना है। वहीं देखिए, बड़ी खबर में बिहार पर मंडराया बाढ़ का खतरा, कई नदियां उफान पर, कमला बलान के बाद बागमती भी लाल निशान के पार। जहाँ देखिए, बिहार पर बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। सूबे के कई नदियां उफान पर है। बागमती खतरे के निशान को पार कर गई है। पिछले 24 घंटे में नदी का जलस्तर इक्यानवे सेंटीमीटर बढ़ गया है। वहीं बुधवार को इसके जलस्तर में पचहत्तर सेंटीमीटर की बढ़ोतरी हुई थी। इसी प्रकार 48 घंटे में नदी का जलस्तर एक सौ छियासी सेंटीमीटर से अधिक बढ़ गया है। वहीं दूसरी तरफ बागमती देर रात मुजफ्फरपुर के बेनीबाद में खतरे के निशान से बारह सेंटीमीटर ऊपर पहुंच गई है। कमला बलान पहले ही लाल निशान को पार कर चुकी है। मधुबनी में यह खतरे के निशान को पार कर गई है। अगले 24 घंटे में कोसी, गंडक, अधवारा के लिए भी लाल निशान के पार होने की संभावना व्यक्त की गई है। बागमती कुछ और स्थानों पर लाल निशान को पार कर सकती है। नेपाल व उत्तर बिहार के जल ग्रहण क्षेत्रों में बारिश की स्थितियों में नदियों के जलस्तर में और बढ़ोतरी हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ अन्य नदियों का बढ़ना जारी है। गंगा, कोसी, गंडक, बूढ़ी गंडक, अधवारा, घाघरा, महानंदा, भूतही, बलान, पुनपुन, खिरोई व परमान समेत कई प्रमुख नदियों के जलस्तर में तेजी से वृद्धि हो रही है। वहीं देखिए, गंगा नदी का जलस्तर पटना के दीघा में 24 घंटे में इकसठ सेंटीमीटर और गांधी घाट पर 50 सेंटीमीटर बढ़ गया है, जबकि गंडक का जलस्तर पैंसठ सेंटीमीटर बढ़ा है। कोसी नदी के जलस्तर में चौसठ सेंटीमीटर, कमला बलान में तीस सेंटीमीटर, घाघरा में अड़तालीस सेंटीमीटर और खिरोई में बत्तीस सेंटीमीटर की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। बड़ी खबर में देखिए, राज्य के स्कूलों में छात्रों की ऑनलाइन हाजिरी बनेगी। जहां देखिए, राज्य के सरकारी स्कूलों में अब शिक्षकों और विद्यार्थियों की हाजिरी ऑनलाइन दर्ज होगी। इसके लिए बिहार शिक्षा परियोजना परिषद ने मोबाइल ऐप तैयार किया है। इसकी शुरुआत 16 जुलाई से पटना जिले में होगी। जानकारी के लिए बता दें कि इस मोबाइल ऐप पर स्कूल प्राचार्य, शिक्षक और विद्यार्थियों के अलग अलग मॉड्यूल बनाए गए हैं। संबंधित मॉड्यूल के तहत यू डायस दो हजार इक्कीस बाईस के आधार पर इसके शिक्षक प्रोफ़ाइल से संबंधित साढ़े आंकड़ों की एंट्री होगी, फिर उनकी आईडी बनेगी। इसी से शिक्षक रोज़ाना हाजिरी बनाएँगे। साथ ही इसमें विद्यार्थियों का भी पूरा डेटा होगा। वहीं शिक्षक उपस्थिति दर्ज करने के बाद छात्रों की हाजिरी बनाएँगे। इसके लिए कक्षावार शिक्षक की आईडी बनेगी। वहीं देखिए, बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के अनुसार शिक्षक कहीं से भी अपनी उपस्थिति दर्ज नहीं कर सकते हैं। स्कूल परिसर में रहने पर ही ऐप काम करेगी। इसकी जानकारी राज्य के सभी प्राथमिक, मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूल के प्राचार्यों को दे दी गई है। बड़ी खबर में देखिए, राज्य में मीटर रिचार्ज नहीं किए तो लगेगा दोगुना जुर्माना। जब देखिए, पैसों में चार लाख अस्सी हजार स्मार्ट मीटर लग गए हैं। इसमें छह हजार ऐसे उपभोक्ता हो जिन्होंने काफी समय से अपने मीटर को रिचार्ज नहीं किया है। पेसो इन सभी मीटरों की जांच करेगा। इस उपरांत यदि अवैध रूप से बिजली उपभोग करते हुए पकड़े गए तो उन पर भारी जुर्माना लगेगा। जुर्माने की राशि चोरी पकड़े जाने के एक साल पहले तक दोगुनी बिजली पर देना होगा। वहीं प्रति माह सौ यूनिट पर जुर्माना लगेगा। वहीं देखिए, पेसू को जून के राजस्व संग्रह का लक्ष्य दो सौ सैंतीस करोड़ मिला था। इसकी तुलना में दो सौ तैंतीस करोड़ संग्रह हुआ है। जीएम राजस्व अरविंद कुमार ने इसको लेकर बिजली कर्मियों के साथ समीक्षा की बैठक की है। इसमें नब्बे फीसदी से कम राजस्व संग्रह करने वाले डिवीजनों को लक्ष्य पूरा करने को कहा गया है। उन्होंने बिजली चोरी के खिलाफ नियमित अभियान चलाने का निर्देश दिया है। डिवीजन के प्रत्येक सेक्शन में रोजाना 20 मीटरों की जांच की जाएगी। नब्बे फीसदी से कम राजस्व संग्रह करने वाले डिवीजन दानापुर, खगौल, पटना सिटी, गुलजार बाग और बांकीपुर है। बड़े घर में देखिए, बिहार में बढ़ जाएगी ट्रेनों की स्पीड। पीएम मोदी आज करेंगे ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का उद्घाटन। पूर्व मध्य रेलवे जोन में अब ट्रेनें लेट नहीं होगी, साथ ही सभी ट्रेनों की स्पीड भी बढ़ जाएगी। इसके लिए जोन में चलने वाले सभी मालगाड़ियों में ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर से चलेगी। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से सोननगर तक ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का उद्घाटन 7 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअल तरीके से करेंगे। मालगाड़ियों के लिए बिहार में कुल ग्यारह स्टेशन बनने हैं, जिसमें से आठ का काम पूरा हो चुका है। इस योजना के तहत बिहार में कुल दो सौ साठ दशमलव दो किलोमीटर ट्रैक का निर्माण किया जाना है, जिसमें वर्तमान में 140 किलोमीटर का काम पूरा हो चुका है। डीएफसी कॉर्पोरेटर ऑफिस के मैनेजर कॉर्पोरेटर कम्युनिकेशन व ऑपरेशन नितिन महेंद्र ने इसकी जानकारी दी है। वह देखिए, मालगाड़ियों के लिए बिहार में कुल ग्यारह स्टेशन बनाए जाने हैं। इसमें से कुल आठ station Durgavati, Kudra, Sasaram, Karwandiya, Sonnagar, new Sonnagar link, new Chirpalatu बने हैं। इसके अलावा रफीसगंज, कस्ता व पहाड़पुर तीन अन्य स्टेशन बनाने का काम जारी है। बड़ी खबर में देखिए, कांवरियों से मनमाना दाम वसूल रहे दुकानों पर एमओ की छापेमारी, अधिक ली गई राशि को वापस लौटाया। जहाँ देखिए, श्रावणी मेला के तीसरे दिन गुरुवार को खाद्य आपूर्ति विभाग ने मेला क्षेत्र में अधिक मूल्य लेने वाले दुकानदारों के खिलाफ छापेमारी की। छापेमारी के दौरान प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी संजीव कुमार, नाथनगर एमओ अभिजीत कुमार, जगदीशपुर एमओ उमाशंकर शर्मा ने मेला क्षेत्र के दो दर्जन से अधिक दुकानों में औचक छापेमारी की। छापेमारी के दौरान सामान की खरीदारी कर रहे कांवरियों से पूछताछ की गई। इसी दौरान इलाहाबाद के कांवरियों ने शिकायत की थी कि जहाज घाट स्थित एक कांवर दुकान में तय मूल्य से अधिक राशि ली जा रही है।
शिकायत मिलते ही छापेमारी टीम ने दुकानदार को कड़ी फटकार लगाते हुए निर्धारित मूल्य पर सामान बेचने का निर्देश दिया है। साथ ही इलाहाबाद के कांवरियों को अधिक ली गई राशि को वापस लौटाया गया है। देखिए, एमओ ने बताया कि पहले दिन की जांच पड़ताल के दौरान जो भी गड़बड़ी करने वाले दुकानदार थे उन्हें हिदायत दी गई है। उन्हें चेतावनी दी गई है कि आगे शिकायत मिलने पर कानूनी कार्रवाई करते हुए दुकान को सील कर दिया जाएगा। बड़े में देखिए, बिहार में आईटीआई में शिक्षकों के 912 और मेडिकल कॉलेजों में जूनियर रेजिडेंट के 1450 पदों पर मांगे गए आवेदन। स्वास्थ्य विभाग राज्य के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में जूनियर रेजिडेंट डॉक्टर को एक साल की तैनाती करने जा रहा है। इसको लेकर विभाग द्वारा शुक्रवार से ऑनलाइन आवेदन पत्र और वंचित सूचनाओं की मांग की गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 12 जुलाई निर्धारित की गई है। वहीं देखिए, राज्य के सरकारी आईटीआई में लगभग चौबीस शिक्षकों के पद खाली है। इसे भरने की कवायद शुरू कर दी गई है। बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने 912 आईटीआई प्रशिक्षक पद के लिए आवेदन मांगा है, जिसमें तीन अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं। आयोग ने शैक्षणिक योग्य के तहत उम्मीदवार के पास संबंधित ट्रेड में नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट या नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट मांगा है। वहीं न्यूनतम तीन वर्ष का अनुभव भी आवश्यक किया गया है। आईटीआई प्रशिक्षक पद के रूप में नियुक्ति के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की आयु सीमा इक्कीस से सैंतीस वर्ष होनी चाहिए। आवेदन ऑनलाइन शुरू किया गया है। बड़े खबर में देखिए, बिहार के सोलह से ग्यारह प्रखंड साधन सेवक की होगी नियुक्ति, बाईस जुलाई तक आवेदन। या देखिए, बिहार के पाँच सौ सैंतीस प्रखंड अथवा शहरी संसाधन केंद्रों के लिए प्रखंड साधन सेवी की नियुक्ति की जानी है। इसके लिए प्रत्येक प्रखंड में तीन साधन सेवी नियुक्ति किए जाने हैं। इस तरह शिक्षा विभाग प्रखंड साधन सेवी के सोलह से ग्यारह पदों पर नियुक्ति करने जा रहा है। शिक्षा विभाग की उच्च स्तरीय समिति ने यह निर्णय लिया है कि यह प्रखंड साधन सेवी बीस हजार रूपये मासिक मानदेय पर रखे जाने हैं। शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया है कि इस नियुक्ति के लिए सेवानिवृत्त शिक्षकों के प्रखंडवार पैनल निर्माण के लिए जिला स्तर से विज्ञापित जारी किए जाए। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक इन सेवानिवृत्त शिक्षकों का प्रखंडवार पैनल तैयार किया जाएगा। इसके लिए सेवानिवृत्त शिक्षकों को 22 जुलाई तक आवेदन करने होंगे। उन्हें ये आवेदन प्रखंड कार्यालय पर करने होंगे। प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी आवेदन प्राप्त करेंगे। इन आवेदनों को जिला शिक्षा पदाधिकारी की अध्यक्षता में गठित चयन समिति को सौंपा जाएगा। बड़े खबर में देखिए, पीयू पीपीयू मगध समेत छह विश्वविद्यालयों की परीक्षा लेने और परिणाम जारी करने के टाइमलाइन घोषित। ज्यादा के शिक्षा विभाग ने पटना विश्वविद्यालय, पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय, मगध विश्वविद्यालय, वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय, मुंगेर विश्वविद्यालय और मौलाना मजरुल हक अरबी फारसी विश्वविद्यालय के विभिन्न सत्रों की परीक्षा लेने और उनके परिणाम की घोषणा की टाइमलाइन जारी कर दी है। अधिसूचना के मुताबिक विभिन्न विश्वविद्यालयों में स्नातक और स्नातकोत्तर विषय की परीक्षा ली जानी है। इसका शेड्यूल सेमेस्टर वाइज जारी किया गया है। शिक्षा विभाग ने सभी विश्वविद्यालयों के जवाबदेह अफसरों को निर्देश दिया है कि इस शेड्यूल का अनिवार्य तौर पर पालन करें। देखिए, अधिसूचना में साफ कर दिया है कि वॉक आउट और स्टे आउट तथा अन्य कारणों से अनुपस्थित रहने वाले परीक्षार्थियों की परीक्षा नहीं ली जाएगी। साथ ही कहा है कि विद्यार्थियों की पचहत्तर फीसदी उपस्थिति अनिवार्य रखी जाए। इससे कम अनुपस्थिति वाले पाए जाने वाली परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। एकेडमिक सत्र को शत प्रतिशत पालन किया जाए, इसमें जरूरी संशोधन किए जा सकते हैं।
अगले बड़े खबर में देखिए, बिहार में मैट्रिक रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में किया गया बदलाव, अब शुल्क जमा करने के बाद ही भरा जाएगा फॉर्म। जी देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की मैट्रिक परीक्षा 2025 के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जारी है, लेकिन इस दौरान कई विद्यालयों ने रजिस्ट्रेशन शुल्क जमा नहीं किया है। यही स्थिति हमेशा से रही है। इसी कारण समिति ने रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में बदलाव कर दिया है। समिति ने कहा कि इस वर्ष से यह प्रावधान किया गया है कि जितने छात्र छात्राओं का रजिस्ट्रेशन आवेदन भरा जाएगा, उतने ही विद्यार्थियों की संख्या के आधार पर निर्धारित शुल्क विद्यालय प्रधान द्वारा पहले जमा किया जाएगा। इसके बाद ही रजिस्ट्रेशन को स्वीकार किया जाएगा। नियमित कोटि के रजिस्ट्रेशन के लिए तीन सौ पचास रुपये प्रति छात्र व स्वतंत्र कोटि के प्रति छात्र चार सौ अस्सी रुपये होंगे। समिति ने कहा कि ऑनलाइन डाटा एंट्री शुल्क पचास रुपये से तीस रुपये शिक्षण संस्थान द्वारा रखा जाएगा, जिसका उपयोग शिक्षण संस्थान द्वारा और विद्यार्थियों के ऑनलाइन आवेदन भरने और उन्हीं के डमी रजिस्ट्रेशन डाउनलोड कर प्राप्त करने के मद में किया जाएगा। बड़े खबर में देखिए, बिहार में एडमिशन रद्द कराने पर अब वापस होगी पूरी फीस, यूजीसी ने जारी किया पत्र। जहाँ देखिए, सभी यूनिवर्सिटी में एडमिशन की प्रक्रिया जारी है। एडमिशन के दौरान यूजीसी ने सभी यूनिवर्सिटियों को फीस रिफंड को लेकर पुनः एक पत्र जारी किया है। यूजीसी ने कहा है कि कई यूनिवर्सिटी व कॉलेज एडमिशन कैंसिल कराने पर स्टूडेंट की फीस वापस नहीं करते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। फीस रिफंड नहीं करने वाले संस्थानों के खिलाफ विद्यार्थी यूजीसी के पोर्टल पर जाकर शिकायत कर सकते हैं। शिकायत के बाद ऐसे संस्थानों पर यूजीसी कार्रवाई करेगी और विद्यार्थियों को फीस वापस कराएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यूजीसी की तरफ से जारी निर्देश में कहा गया कि यदि छात्र तेईस सितंबर तक एडमिशन रद्द करते हैं या वापस लेते हैं तो उन्हें फीस की पूरी रकम वापस कर ली जाएगी। वहीं इकतीस अक्टूबर तक एनरोलमेंट वापस लेने वालों के लिए प्रोसेसिंग फीस के रूप में एक हजार रुपये से अधिक की कटौती नहीं की जानी चाहिए। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में पहली बार मौसम केंद्रों से मिट्टी में नमी की जानकारी मिलेगी। जी देखिए, प्रदेश में पहली बार मौसमी केंद्रों से मिट्टी की नमी की जानकारी मिलेगी। इसके लिए तमाम मौसम केंद्रों में मिट्टी नमी सेंसर लगाए जाएंगे। राज्य सरकार इस योजना पर सहमति दे दी है। पहले चरण में सूबे के दस प्रखंडों का चयन किया गया है। यहाँ प्रयोग सफल होने के बाद चरणबद्ध तरीके से इस सूबे के पंद्रह प्रखंडों में लागू किया जाएगा। सरकार की योजना है कि एक वर्ष के अंदर इसे पूरे प्रदेश में हर हाल में क्रियान्वयन कर दिया जाए। इस कदम से किसानों को इसका सीधा लाभ होगा। राज्य सरकार का मानना है कि इस योजना से किसानों को लाभ होगा। जिन प्रखंडों का चयन किया गया है उनमें औरंगाबाद, बांका, बक्सर, जहानाबाद, जमुई, किशनगंज, शिवहर, सिवान, मधुबनी के राजनगर और कैमूर के भभुआ शामिल है। बड़ी खबर में देखिए, पप्पू यादव करेंगे एनएच चक्का जाम और रेल चक्का पाड़ी, बोले डोमिसाइल नीति बिहारी युवाओं का अपमान। जी देखिए, जन अधिकार पार्टी के द्वारा शिक्षक नियुक्ति में डोमिसाइल नीति को लागू करने के लिए पटना के गर्दनी बाग में महाधरना का आयोजन किया गया है। इसी दौरान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने कहा कि डोमिसाइल नीति को हटाना बिहार के युवाओं के साथ विश्वासघात है। उन्होंने आगे कहा कि इससे बिहार के युवाओं के लिए अवसर की कमी हो जाएगी। यह बिहारी युवाओं का अपमान है। यह बिहार सरकार का एक आत्मघाती कदम है। पप्पू यादव ने कहा कि सरकार के गलत नीतियों के कारण युवाओं का पलायन हो रहा है। जाप का एक एक कार्यकर्ता डोमिसाइल नीति लागू करने हेतु गाँव गाँव जाकर आंदोलन करेगा। उन्होंने कहा कि युवाओं को रोजगार नहीं मिलने को लेकर 9 जुलाई को एनएच चक्का जाम और 16 जुलाई को रेल चक्का पार्टी कार्यकर्ता करेंगे।